Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में volcano ke bare me जानेंगे, ये क्यों बनते हैं, इनका उद्गार क्यों होता है और ये किस क्षेत्र में सबसे अधिक पाए जाते हैं, और भी इनसे जुड़ी प्रमुख बातें जानेंगे। सो let us start. jwalamukhi का संबंध पृथ्वी के अंतर्जात बल से उत्पन्न होने वाले आकस्मिक संचलन से है। इसके अंतर्गत पृथ्वी के आंतरिक परतों में Peridotide के गलन से magma की उत्पत्ति होती है। जब यही magma पृथ्वी के आंतरिक परतों को तोड़ते हुए सतह पर पहुंचता है तो उसे Lava की संज्ञा दी जाती है। ज्वालामुखी क्रिया के अंतर्गत Lava के अतिरिक्त गैस, राख व तरल पदार्थ भी पृथ्वी की सतह पर पहुंचते हैं। इस प्रकार magma की उत्पत्ति से लेकर उसके उद्गार तक की संपूर्ण क्रिया को ज्वालामुखी कहा जाता है। ज्वालामुखी में सबसे अधिक जलवाष्प निकलते हैं और इसके अलावा carbon dioxide, sulphur dioxide, hydrogen और nitrogen जैसे गैस निकलते हैं। अब जानते हैं ज्वालामुखी कितने प्रकार के होते हैं। ज्वालामुखी को कई प्रकारों में बांटा गया है, जिसमें सक्रियता के आधार पर, विस्फोटकता के आधार पर, भौगोलिक अवस्थिति के आधार पर, अम्लीयता एवं क्षारीयता के आधार पर। पहले हम जानते हैं कि सक्रियता के आधार पर ज्वालामुखी किस प्रकार के होते हैं। सक्रियता के आधार पर ज्वालामुखी तीन प्रकार के होते हैं। पहला सक्रिय ज्वालामुखी, सुसुप्त ज्वालामुखी और मृत ज्वालामुखी। सक्रिय ज्वालामुखी वे ज्वालामुखी होते हैं जिनमें समय-समय पर magma निकलता रहता है और वर्तमान में भी इसका उद्गार हो रहा। ऐसे प्रकार के ज्वालामुखी को सक्रिय ज्वालामुखी कहते हैं। इसमें मुख्य रूप से इटली का स्ट्रोम्बोली भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ है। दूसरा माउंट एटना ज्वालामुखी जो इटली में है। तीसरा इक्वाडोर का कोटोपैक्सी ज्वालामुखी। फिर इसके बाद अंडमान निकोबार का बैरन द्वीप जो भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। फिर इसके बाद माउंट एरेबुस जो अंटार्कटिका में है, मोना लोआ हवाई द्वीप पर और मेयोन फिलीपींस में स्थित है। इसके बाद मृत ज्वालामुखी, ये ऐसे ज्वालामुखी होते हैं जिनमें हजारों वर्षों तक कोई उद्गार न हुआ हो और भविष्य में भी उद्गार होने की कोई संभावना न हो। ऐसे प्रकार के ज्वालामुखी को मृत ज्वालामुखी कहते हैं। मृत प्रकार के ज्वालामुखी में मुख्यतः तंजानिया का किलिमंजारो, म्यांमार का पोपा, ईरान का देमबंद, अर्जेंटीना का एकाकागुआ, इक्वाडोर का चिम्बोराजो प्रमुख ज्वालामुखी हैं। इसके बाद सुसुप्त ज्वालामुखी को जानते हैं, जो लंबे समय तक सक्रिय न हुए हों लेकिन इनके कभी भी सक्रिय होने की संभावना रहती है। इन्हें सुसुप्त ज्वालामुखी कहते हैं। इनमें मुख्यतः जापान का फ्यूजियामा ज्वालामुखी आता है जो काफ़ी प्रसिद्ध है। इसके बाद इटली का विसुवियस और अंडमान निकोबार का नारकोंडम ज्वालामुखी आता है।
अब जानते हैं विस्फोटकता के आधार पर कितने प्रकार के ज्वालामुखी होते हैं। पहला, शांत दरारी प्रकार का ज्वालामुखी। ये वे ज्वालामुखी होते हैं जिनमें क्रिया के दौरान जब ज्वालामुखी से magma का उद्गार विस्फोटक प्रकार का न होकर दरारी प्रकार का हो और magma कम गाढ़ा हो, तब उसे शांत दरारी प्रकार का ज्वालामुखी कहते हैं। इसमें magma सतह पर दूर तक फैलकर जम जाता है। दूसरा है केंद्रीय विस्फोटक प्रकार का ज्वालामुखी। इसमें ज्वालामुखी क्रिया के दौरान जब अम्लीय एवं गाढ़ा magma विस्फोटक के साथ सतह पर आता है तो इसे केंद्रीय विस्फोटक प्रकार का ज्वालामुखी कहते हैं। इसमें magma सतह पर न फैलकर शंकु का निर्माण करता है। अब जानते हैं भौगोलिक अवस्थिति के आधार पर बांटे गए ज्वालामुखी। इसमें अपसारी प्लेट सीमांत ज्वालामुखी, दूसरा अभिसारी प्लेट सीमांत ज्वालामुखी और तीसरा अंतः प्लेट ज्वालामुखी आते हैं। फिर इसके बाद अम्लीयता एवं क्षारीयता के आधार पर बांटे गए ज्वालामुखी। इसमें पिलियन तुल्य ज्वालामुखी, वैल्केनियन तुल्य ज्वालामुखी, स्ट्रोम्बोली तुल्य ज्वालामुखी, हवाईयन तुल्य ज्वालामुखी और विसुवियस तुल्य ज्वालामुखी आते हैं। अब जानते हैं ज्वालामुखी के वैश्विक वितरण के बारे में। विश्व के अधिकांश भूकंप एवं ज्वालामुखी ring of fire क्षेत्र में आते हैं, जो प्रशांत महासागर के पूर्वी एवं पश्चिमी दोनों किनारों पर विस्तृत हैं। ring of fire प्रशांत महासागर में भूकंप एवं ज्वालामुखी से प्रभावित लगभग चालीस हजार किलोमीटर के क्षेत्र में विस्तृत है। अब जानते हैं volcano से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट बातें। पैसिफिक महासागर में पाए जाने वाला टेमू मैसिफ दुनिया का सबसे बड़ा ज्वालामुखी माना गया है। इससे पहले ये स्थान अमेरिका के हवाई द्वीप पर मोना लोआ ज्वालामुखी का था। टेमू मैसिफ ज्वालामुखी लाखों सालों से शांत है और महासागर के अंदर स्थित है। और इक्वाडोर में स्थित कोटोपैक्सी विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी है। यह वर्तमान में सक्रिय अवस्था में है और यह दक्षिण अमेरिका के इक्वाडोर में एंडीज पर्वत श्रेणी में स्थित है। और सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी ओजोस डेल सलाडो है, जो चिली और अर्जेंटीना की सीमा के मध्य में है। दुनिया में सबसे ज़्यादा चिली में करीब 95 सक्रिय ज्वालामुखी हैं। उनमें से विर्रिका एक हज़ार आठ सौ सैंतालीस मीटर ऊंचा है और यह सबसे सक्रिय ज्वालामुखी माना जाता है। तो ये थी volcano से जुड़ी कुछ प्रमुख बातें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.